क्या आप जानते हैं कि उत्राखंड में हुए कुम्ब मेले के दौरान लगबग एक लाग फरजी कोरोना टेस्ट किये गए? क्या ये थी कोरोना के सूपर स्प्रेड होने की बड़ी वज़ा? नोदिस में आज हम आपको बताएंगे इस घोटाली की पूरी कहानी. एसा क्यूं किया गया? ये पूरा फरजी वाड़ा किस तरह चलाया गया? और आखर दो महीने बाद इतने बड़े घोटाले का खुलासा कैसे हुआ? जुड़े रहे हमारे साथ. सबसे पहले जानते हैं कि क्या कुम्ब मेले में कोरोना टेस्ट घोटाला हुआ? कहानी शुरू होती है पंजाब के फरीद कोर्ट से. यहां रहने वाले LIC एजेंट विपिन मित्तल के फोन पर 22 अप्रेल को एक मेसेज आया. मेसेज में लिखा था कि उनकी कोविट टेस्ट रिपोर्ट नेगितिव आई है. और हैरानी वाली बात यह थी कि विपिन ने कभी कोविट टेस्ट कराया ही नहीं था. फिर विपिन ने हेल्थ डेपार्टमेंट और लोकल अथॉरिटीज को इसकी शिकायत की, लेकिन वहां से कोई जवाब नहीं मिला. इसके बाद विपिन ने इंडियन काउंसल ओफ मेडिकल रीसर्च यानि ICMR को ईमेल की जरिये अपनी शिकायत दीजी. ICMR की जांच में पता चला कि विपिन का कोविट सेंपल हरे द्वार में लिया गया था, जिसके बाद मामले की जांच उतराखंड हेल्थ डेपार्टमेंट को सौब दी गई. स्वास्त सचव अमेत मेगी ने मामले की शुरुवाती जांच कराई और सामने आया कि विपिन मित्तल के अलावा ऐसे एक लाख फरजी कोविट टेस्ट किये गए हैं. टेस्ट डेटा की जांच में पाया गया कि 50 से जादा लोग एक ही नंबर पर रजिस्टर्ड हैं. एक एंटिजन टेस्ट कित से 700 सेंपल्स की टेस्टिंग की गई. लगभग 200 लोग राजिस्थान के निवासी निकले जो कभी हरिद्वार गई ही नहीं थे. कई जांच रिप इंसियों और 22 प्राइविट लाब्स की तरफ से लगभग 4 लाग कोरोना टेस्ट किये गए थे. उत्राखंड में निजी लाब को एक एंटिजन टेस्ट पर सरकार की तरफ से 300 रुपए मिलते हैं, यानि एक लाग टेस्ट पर 3 करोड रुपए. इसके साथ ही नैनिताल हाई कोट ने कुम्ब के दौरान एक से 30 अपरेल तक रोजाना 50,000 टेस्ट करने के निर्देश दिये थे. इस पूरे घुटाले को एक एक्जैम्पल से समझने की कोशिश करते हैं. हर द्वार में 10 से 14 अपरेल के बीच कुम्ब में कुल 2,014,015 एंटिजन टेस्ट किये गए तो 300 रुपए के हिसाब से एंटिजन टेस्ट की कीमत हुई 6,42,4,500 रुपए हैं. कोविट की फर्जी टेस्ट रिपोर्ट से कितना बड़ा घुटाला हो सकता है? पांच दिनों के टेस्ट से ये साफ हो जाता है. आईए अब जानते हैं कि घुटाला सामने की बात क्या हुआ? अब नैनिताल हाई कोट में एक जनहित याचिका दाखिल की गई है और जाच की मांग की गई है. उत्राखन सरकार ने हरदवार जिला प्रसाशन को इस घुटाले के मामले में FIR दर्ज करने के आदेश दे दिये हैं. वहीं उत्राखन के पूर्व मुख्यमंत्री जिदु सिंग रावत ने फरजी कोरोना टेस्ट पर SIT जाच का स्वागत किया. उन्होंने कहा कि दोशियों पर कठोर कारवाई होनी चाहिए. कोविट टेस्ट के लिए कॉंट्रैक्ट पाने वाली प्राइविट एजनसी भी जाच के घेरे में आ गई है. जल्द, कमपनी, म ये में प्रिधान के बेटे डॉक्टर नवतेज ने ही पिता को अंधेरी में रखकर मैक्स कॉपरेट सर्विस के साथ AMU साइन किया था. उनके खिलाफ केस दर्ज किया जा चुका है. जिस तरह से कोरोना जाच में गरबड़ी सामने आई है, उसने स्वास्त विभाग पर केस सामने आ चुके हैं. आपको कैसा लगा हमारा ये वीडियो? कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं. इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करना ना भूले हमारा डिजिटल चैनल, KnowThis.